हिंदी कथा दादा की मूर्ख था एक काउ में एक बुड़ा रहता था वह बड़ा मूर्ख था लोग उसको दादा कहते थे एक दिन उसे गरी खाने की इच्छा हुई इसलिए वह नारियल खरीदने के लिए बाजार गया दादा को बाजार में नारियल का धाम ज़ाधा लगा इसलिए वह सस्ते धाम में नारियल खरीदने के लिए बहुत दूर तक गया अंत में एक भाग तक गया बागवान ने कहा कि पेड़ पर चड़कर नारियल तोड़ने में धाम देने की जुरत नहीं होगी यह सुनकर दादा बहुत खुश हुआ और मुफ्त में नारेल पाने के लिए पेड़ पड़ चड़ा तब जोर की हवा चली हाथ पैर लड़ खड़ाने के कारण दादा पेड़ से गिर कर मर गया अपनी मूर्खता की वजह से दादा को जान गवानी पड़ी